तो हेलो गाइस कैसे आप सब उमीद करता हूँ कि आप सब बढ़ी आउंगे तो यार मैं भी बढ़ी आई हूँ तो आज का कुछ इस तरीके का सीन होता है कि उतरते भाई पोचंकी में और जहां तक अगर मैं सही हूँ तो वहाँ पर एक स्कॉर्ड उतरती है और उसके बाद यहाँ पर भाई गन के नाम पर मुझे मिलती है डीवियस और यूजी और भाईया सामने की इमारत में से न फुच्टा पारे होते हैं तो ढूंते ढूंते वहाँ तक पहुंची जाता है और इसके बाद क्या होता है देखो अपने आखो से तो इसको लुक का चिपी खेल नहीं थी तो इसकी पेटी बना दी खेर आगे से गोली चलने की आवास आती है जितने में मैं तुमसे यह बाद करी रहा हूँ तो गाइस मैं आगे जाही रहा हुता हूँ कि मुझे एक बंदा पहले से नौक आउट दिखता है और दूसरा बंदा उसको रिवाइफ देने जाही रहा हुता है कि मैं दोनों के बीच में गोश जाता हूँ अब जो बंदा पहले से नौक आउट था भाई उसको मेरे ही बंदे ने नौक आउट किया था खेरिया पर मैंने इनकी मक्कन पेटी बनाई दी अब आगे का ये सीन होता है कि एक बंदा यहां से भाई भागा था उसके फुटस्टप यहां पर आपने सुने होंगे तो मैं इसको ढूनने की कोशिश करता हूँ इतने में बॉट भाई या मेरी मदद करते है कि आखिरकार वो है कहां यहां पर मैं इस बंदे की परिशानी को एकदम समच सकता हूँ भाई जब तुम टीपी पी ले रहे होते हो ना और पीछे से बॉट आजा और पुटर पुटर करके तुम्हारी लोकेशन एक्सपोस कर दे तो तुम्हें बहुत ही जादा बुरा लगता है अब देखो नहीं यहां पर मेरे को एकदम इजी पता लग गया कि वो वाल के पीछे है और सीधा उसके यहां पर पेटी बना दी खेर आगे का यह सीन होता है कि मुझे जो यह जो वेंडिंग मशीन होती है ना मार्केट में तो उसमें से मैं ग्रोजा को ले लेता हूँ और उसके अलावा यहां पर दो बॉट मिलता है तो भाई उनकी पेटी बनाने के बाद सीधा अपार्टमेंट निकल जाता है और अपार्टमेंट में भाई बहुत देर इंतिजार करने के बाद एक गाड़ी की आवास आती है और फिर अब जैसी मैं इन पर गोली चलाता हूँ तो यह लोग आगे वाले अपार्टमेंट में जाकर के रुख जाते हैं और फिर मैं उपर जाके नेड करने की प्लैन करी रहता हूँ कीतने में यहाँ पर गाड़ी की आवास आती है और उसमें दूसरी स्कॉर्ड आ जाती है और एक बंदा मेरे को ग्राउंड पर भागता वा भी दिखता है आगे देखो अब गाइज यहाँ पर एक नेड आता है सिधा मेरे मुझ पे अब गाइज यहाँ पर मुझे सच में नहीं पता कि यहाँ पर मैं बच कैसे गया क्यूंकि यार तुमने देखा वो नेड आया सिधा मेरे मुझ पे भढ़ गया भाई यहाँ अगर तकरीबन देखी जाए तो म करना ही पड़ेगा ना कि जितने में इनसे फाइट चली रही होती है कि भाई दूसरी वाली जो स्कौर्ड होते है ना गाड़ी साती है वो हम पर रश कर देती है आगे देखो प्रवड़ी जितने में प्रवड़ी जितने में देखो तो गाइस जैसे कि आप यहां पर देख सकते कि भाई ग्रोजा की पावर भाई एक स्प्रे में तीन मंदों को यहां पर निपटा डाला तो यहां पर तुम भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ना और वीडियो का भी तक लाइक नहीं के तो लाइक कर देना और कि के पास जाते हैं और भाई मेरे पास नेड बहुत सारे हो जाते हैं तो मैंने सुचा यार और नेड क्यों ना करें जब इतने नेड पड़ें कि इतने में भाई पहाड़ी की साइड भी कुछ बंद है फिर से आ जाते हैं तो फिर क्या होता है आगे देखो तो मैं कोशिश करता हूँ नेड को टिका के मारने की अब यहाँ पर क्या ही कर सकते हैं जब नेड इतने ज़्यादा घटिया है तो खेर यहाँ पर भाई मैं इनको छोड़ता हूँ और भाई पहाड की तरफ एक बार देखता हूँ कि वहाँ पर क्या माजरा चल रहा है मैं देखता हूँ वहाँ पर स्मोक हो चाता हूँ एक बंदा बार बार पीक कर रहा होता है भाई गोलिया खाने के बाद भी पीक कर रहा होता है देखो आगे अब गोलिया खाने के बाद भी ये नौक आट नहीं होता तो मैं भाई दुबारा कोशिश करता हूँ और यह दुबारा पिक करेगा अब बंदा बार बार गोली खाने के बाद आखिर कर हार मानी जाता है और भाई वो सोचता है यहां से भाई निकल लेना चाहिए क्योंकि दाल गल नहीं रही है तो यहां पर मेरा बंदा भी नॉक आउट हो जाता है आगे देखो अब यह बंदा आगे की तरफ स्मोक कर लेता है तो मैं समझ जाता हूँ यह भगने वाला और इतने में भाई हर तरफ से गोली चलने के आवाज आ रही होती है कि एक AWM भी चलने के वाज आती है और मेरा बंदा नॉक आउट हो जाता है तो लो भाईया हो गया नॉक आउट और इसके बाद भाई मैं सीधा उसके पास भगते वह जाता हूँ उसको रिवाइफ देने क्यूंकि भाईया इसका जिंदा रहना बहुत ज़ादा ज़रूरी था अब इसको रिवाइफ देता हूँ रिवाइफ देने के बाद जितने मैं रिवाइफ दे ही रहता हूँ कि एक गाड़ी के वास आती है और भाई वो जो पहाड़ वाले बंदे होते हैं वो गाड़ी को लेकर के नीचे आ जाते हैं और एक बंदा उन में से हमारी पडोस वाले एनिमीज पे नेड़ कर रहाता था तो देखो उसको कैसे पकड़ते हैं तो मैं उमीद करता हूँ कि तुम यहाँ पर सीन को समझी रहे होगे भाई पहाड़ से जो बंदे आते हैं वो पूरे के पूरे चार होते हैं जिन में से मैं एक की तो पेटी बना जाता हूँ जैसे कि तुमने देखा बाकी के तीन जा करके भाई उन अपार्टमेंट वाले दो बंदों को फिनिश कर देते हैं तो कुल मिला करके अब उस अपार्टमेंट पे भाई उन पहाड़ी वाले तीन बंदों का कब्जा है और भाई इन पहाड़ी वाले बंदों का नाम ना EFX करके शूरू हो रहा था चारों के चारों का तो लो भाईया जितने में मैं ये बात करी रहा था अपसे कि भाई ये भी नौक अट हो गया तो फिर कैस को रिवाइफ देता है और रिवाइफ देने के बाद ना मैं वापस यहां पर आता हूँ और भाई इसके बाद ना ये तिरों के तिरों हम पर रश कर देते हैं आगे देखना क्या होता है तो आखिर कर ये लोग भी यहां पर आही जाते हैं अब यहां पर मैं अंदासा लगा रहा हूँ तो कि कौन कहां पर है तो गाईज इसे कहते हैं एकदम सयम से काम लेना यानि कि एकदम आराम से भाई यहां पर अगर मैं सारी गोली फायर कर देता ना तो पक्का मेरी पेटी बन जाते क्योंकि दो नमबर थो वैसे भी नॉक आट होई चुका था पर यहां पर एकदम आराम से काम लिया और भाई दो को नॉक आट किया और तीनों की पेटी आखिरकर आग की बोतल से बना दिया और भटाक से इदर आकर के भाई यहां पर मैडिकेट लगाता हूँ और उतने में तो गाइस कूल में लाकर कि हम इस वाले भी बंदे के यहां पर पेटी डाल देते हैं अब यहां पर भाई इसका एक और बंदा कहीं पर साब बन के लेटा वाँगा जिसका नाम कमांडो होता है और कमांडो के पास AWM होती है और वो हमारे दो नमबर के सर पे क्या कहा हो मैं पट से हटशोट दे देता फिर क्या होता है अब जैसी AWM चलने के वाज आती है तो भाई मैं इससे पूछता हूँ कि भाई कहां से पढ़ी location बता कहां से मारा पता भी नहीं चला अब इनको तो नहीं पता कि भाई इनको कहां से पढ़ी लेकिन यहां पर एक नेड़ फेकने के वास आती है तो मैं समझ जातो बंदा यहीं कहीं है अब हमारे दो नमबर भाई या बार बार कह रहे थे कि चलो सेफ जोन में चलते हैं लेकिन मैंने का भाई पेटी बनाए बेना कैसे आगे बड़े तो गाइस इस तरीके से इस वाले भी बंदे की पेटी डाल देते हैं और इसकी पेटी डालने के बाद मैं फटाक से इसकी पेटी में से जाकर के AWM को ले लेता और भाई जोन आ रहा होता तो सीधा गाड़ी को पकड़ के भाई जोन में निकल पड़ते हैं और जोन में गाड़ी घुमा घुमा के देख रहा हूँ तो कि भाई बंदे कहा हैं पर कोई नहीं दिखता तो अंत में एक जोपड़ी दिखते हैं तो जोपड़ी के पास गाड़ी रोकते हैं और मैं एकदम चोड़ में भाई AWM को ले करके भाई एकदम मस्त था कि मुझे यह पर हम गाड़ी में स्मोक कर देते हैं ताकि हमारे गाड़ी के टायर ना फोड़ दे जाए और जैसे तैसे भाई फिर गाड़ी में पैटते हैं और गाड़ी में बैटने के बाद नहीं यहां से निकल पड़ते हैं किसी अच्छी जगा पर और एक रिच के पास ना जा करके गाड़े को रोकते हैं और वहाँ पर रोकने के बादना मैं बंदों को लोकेट करने की कोशिश कर रहा होता हूँ पर भाई बंदे मुझे लगता घर में हैं लेकिन असल में तो भाई बंदा साब बन के लेटा वा होता है तो फिर क्या होता है आगे देखो अब यही मौका होता है जब मेरे को जाड़ी महल किसी हलचल दिखती है तो भाई यह फिर क्या था मैंने बगेर देर के सीधा ग्रोजा चला दी और यहां पर इसकी पेटी बन गई अब यहां पर आखरी वाला बंदा बाकी होता है जिसको भाई मैं डोनने की पूरी कोशिश करता हूँ लेकिन अंत में जाकर के वो दो नमबर कोई मिलता है और दो नमबर उसकी पेटी डाल देता है और यहां पर हमारा हो जाता है भाई जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं बिनर बिनर मुर्गी डिनर तो यार कुल मिला करके मैं उम्मिद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगे कर दो कर दो खब करेंगा।